Always welcome Sathiyo, Digital class हमेशा आपके साथ। इंजीनियरों अपनी थ्योरी ऑफ मशीन सीरीज चल रही है, जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से mechanical engineering General Knowledge की सीरीज कंप्लीट अवेलेबल है। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state JEE, GATE, BTech, AMI के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। इससे पिछली वीडियोज में साथियों हम क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म के बारे में जान चुके हैं। उसमें Single Slider Crank Mechanism था, किस प्रकार से कटिंग करते हुए एक कांस्टेंट स्पीड से, कांस्टेंट वेलोसिटी से कटिंग टूल जाता है और तेज़ी से वापस लौट कर आता है। ये सब हमने पिछली वीडियोज़ में डिटेल में जान लिया था। आप देखते हैं साथियों इस प्रकार के मैकेनिज्म से किस प्रकार के क्वेश्चन फॉर्मेट किए जा सकते हैं, कितने टाइप के क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, उन क्वेश्चनों को किस प्रकार से आप आंसर कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं Single Slider Crank Mechanism। इसमें जैसा कि आप जानते हैं साथियों, ये अपना एक फिक्स पॉइंट होता है, यहाँ पिवोट पॉइंट है, यहाँ पर सेंटर पॉइंट होता है, ये एक लिंक होती है, उसके अलावा दूसरी एक क्रैंक लिंक है, उसके बाद स्लाइडर लिंक है और ये फिर एक लीवर लिंक होता है। इस प्रकार से चार लिंक हैं। क्रैंक रोटेशन मारेगा तो लीवर एक्सट्रीम पोजीशन पर पहुँच जाता है, तो इस प्रकार स्ट्रोक की लेंथ इतनी हो जाएगी, ये चलता रहता है, घूमता रहता है। अब जैसा कि हम जानते हैं ओमेगा से कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से ये क्रैंक घूमती रहेगी, लेकिन अब इससे कनेक्टेड है, ये क्रैंक से स्लाइडर कनेक्टेड है, स्लाइडर से लीवर कनेक्टेड है, तो इस प्रकार से रोटेशन करता रहेगा, तो इसकी स्पीड मैक्सिमम यहाँ पर होगी जब ये बिल्कुल वर्टिकल पोजीशन में होगा, क्योंकि इसको इधर जाकर रुक जाना है, फिर लौट कर आना है, फिर यहाँ रुकना है, तो इस प्रकार से चलेगा तो मैक्सिमम स्पीड यहाँ होगी, बढ़ती जाएगी और डाउन होती जाएगी, कुछ इस प्रकार से इसकी स्पीड रहती है। अब जैसा हम जानते हैं क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म है, तो ये बीटा एंगल बड़ा होगा, अल्फा एंगल छोटा होगा, beta is greater than alpha, इसे आप इस प्रकार लिख सकते हैं beta divided by alpha greater than one. और स्लोटर की वेलोसिटी इन दोनों पॉइंटों पर, टॉगल पॉइंट पर, टॉगल पॉइंट पर कहा जाए या फिर एक्सट्रीम पॉइंट पर कहा जाए, स्लोटर की एंगुलर वेलोसिटी होगी कितनी होगी, जीरो होगी, क्योंकि यहाँ पर आके ठहर जाता है, इधर आकर ठहर जाता है, बीच में चलता रहता है। और इन दोनों में इस लिंक की या कहा जाए ये लेंथ कितनी होगी, ये सब आपको क्वेश्चन में गिवन होगा। ये ओमेगा वेलोसिटी से घूम रहा है तो यहाँ पर इधर उधर घूमने की वेलोसिटी स्लोटर की एंगुलर वेलोसिटी को ओमेगा एस एल से यहाँ पर एक्सप्रेस किया गया है, दोनों पॉइंटों पर यहाँ पर जीरो। अब जैसा कि हम जानते हैं किसी सेंटर के सापेक्ष कोई क्रैंक रोटेशन मार रही है या फिर एंगुलर वेलोसिटी से कुछ चीज़ घूम रही है, तो उस पर हम टेंजेंट लेते हैं किसी पॉइंट पर, तो वो उसकी वेलोसिटी बताता है, कितनी वेलोसिटी होगी, लीनियर वेलोसिटी बता देता है। यहाँ एंगुलर वेलोसिटी आपकी दी हुई है, लेकिन जहाँ भी आप टेंजेंट लेंगे तो ये इस प्रकार से टेंजेंट लेंगे तो ये आपको लीनियर वेलोसिटी शो करता है, लीनियर वेलोसिटी बताता है।
तो अब इस प्रकार से क्रैंक यहाँ रोटेशन मार रही है तो यहाँ पर टेंजेंट लेंगे, मैक्सिमम वेलोसिटी होगी किसके बराबर होगी, आर ओमेगा के बराबर होगी। कहीं भी एंगुलर वेलोसिटी से आर रेडियस है, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रहा है, तो आप टेंजेंट कहीं भी लेंगे तो कितनी होगी, आर ओमेगा के बराबर लीनियर वेलोसिटी होती है। तो आप टेंजेंट ले रहे हैं टॉप पोजीशन पर, ऊपर की तरफ आपको वेलोसिटी मिल रही है इस डायरेक्शन में आर ओमेगा, और इसी प्रकार बिल्कुल बॉटम में भी आपको अपोजिट डायरेक्शन में वेलोसिटी मिलती है v equal to R omega के बराबर। अब इस डायग्राम पे और कैलकुलेशन हम करना चाहें तो किस प्रकार कर सकते हैं साथियों, ये यहाँ सेंटर पॉइंट है, ये रेडियस है, इस प्रकार से यहाँ पर रोटेशन हो रहा है, क्रैंक घूम रही है। तो मान लेते हैं एक्सट्रीम पोजीशन के अलावा कहीं बीच में अपना लीवर है, तो इस पर आप टेंजेंट ले रहे हैं, इस पॉइंट पर लीवर है, यहाँ वेलोसिटी कितनी होगी, तो यहाँ आप टेंजेंट लेंगे, इस प्रकार से आप लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये आर ओमेगा के बराबर होगी। कोई सर्कुलर वेलोसिटी है, सेंटर के सापेक्ष घूम रही है, तो क्रैंक के हमेशा परपेंडिकुलर रहेगी, कहीं भी आप देखेंगे तो ये परपेंडिकुलर आपको नजर आएगी। इस प्रकार से आप टेंजेंट लेते हैं या कहीं परपेंडिकुलर वेलोसिटी होगी जो इस प्रकार से हम शो कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये क्रैंक है, इसकी परपेंडिकुलर वेलोसिटी या कहीं टेंजेंट आर ओमेगा होगा। अब दूसरा आप मान लीजिए ये जो लीवर है अपना, ये लीवर इस आर्क में घूम रहा है, तो अगर इसको कंप्लीट रोटेशन होगा तो ये भी एक सर्कल बना था, तो इस पे आप टेंजेंट लेंगे कहीं तो वो इसके परपेंडिकुलर होगा। तो इस प्रकार ये अपना लीवर है, इसके परपेंडिकुलर वेलोसिटी आप कहीं भी लेंगे तो परपेंडिकुलर वेलोसिटी बताएगी, पास आते आते कम हो जाती है, जीरो हो जाती है, आप बढ़ते जाएंगे तो इस प्रकार से वेलोसिटी बढ़ती रहती है। तो इस लीवर के एक परपेंडिकुलर वेलोसिटी यहाँ हम ले लेते हैं। अब जो ये वेलोसिटी ली थी आपने टेंजेंट, और दूसरी ये लीवर के टेंजेंट में वेलोसिटी ली गई है, एक तो इसके बिल्कुल कहीं परपेंडिकुलर है, दूसरी जो ये लीवर है इसके परपेंडिकुलर है, इनके मध्य में कुछ एंगल बन रहा होगा, कुछ थीटा एंगल बन रहा होगा, तो इसे हम ले सकते हैं। यहाँ पर थीटा एंगल हमने कंसीडर कर लिया है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं ये जो आर ओमेगा वेलोसिटी है इसके कंपोनेंट लिए जाएं, एंगुलर बना हुआ है, एंगल बना हुआ है, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल कंपोनेंट लिए जाएं, तो यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा इस लीवर की वेलोसिटी के बराबर होगा, क्योंकि हमने सेम यही लिया था, इसके परपेंडिकुलर लिया था। दूसरा ये है तो इसके परपेंडिकुलर रोटेशन में आप कहीं भी लेंगे तो एक परपेंडिकुलर इस प्रकार से छोटे सर्किल की वेलोसिटी चेक की थी, या आप डायरेक्ट कह सकते हैं इस लीवर के परपेंडिकुलर यहाँ पर एक दूसरी वेलोसिटी ली है जो इसके आर ओमेगा के कॉस कंपोनेंट के बराबर है। तो इन दोनों को आप बराबर लिख सकते हैं। यहाँ पर वैल्यू आर ओमेगा है तो इस सेंटर से इतनी डिस्टेंस पर वेलोसिटी कितनी होगी इस लीवर की, यहाँ पर मान लेते हैं एक्स डिस्टेंस है, एंगुलर वेलोसिटी है स्लोटर लीवर की जो ओमेगा एस एल से एक्सप्रेस कर रखी है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर omega S L into X is equal to किसके होगा, आर ओमेगा कॉस थीटा के बराबर होगा। यही सब हम अब नीचे लिखने वाले हैं।
So we can write R omega cos theta is equal to X omega S L. Slotter lever की एंगुलर वेलोसिटी है, ये यहाँ पर क्रैंक की एंगुलर वेलोसिटी है। तो आप कह सकते हैं क्रैंक है, इसका एक ये परपेंडिकुलर था, दूसरा जो लीवर लिया है उसका परपेंडिकुलर था, ये दोनों है, इनके मध्य में एंगल थीटा बना हुआ है। अब इसके कॉस जो ये आपको वेलोसिटी मिल रही है ओमेगा आर, जो ये वेक्टर है इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और यही इस लीवर की वेलोसिटी को एक्सप्रेस कर रहा है, इसलिए इन दोनों को सेम बराबर हम लिख सकते हैं। तो यही सब हमने यहाँ पर लिख दिया है, R omega cos theta is equal to X omega S L. तो अब इस प्रकार से हम एंगुलर वेलोसिटी निकाल सकते हैं स्लोटर लीवर की, किसके बराबर होगी, R omega cos theta divided by X के बराबर हम लिख सकते हैं। अब यदि स्लोटर लीवर की हम मैक्सिमम वेलोसिटी लिखना चाहें तो आप देख सकते हैं कॉस की जहाँ वैल्यू मैक्सिमम होगी वहाँ वेलोसिटी ले लेंगे, जो एक्स की मैक्सिमम डिस्टेंस होगी वो मैक्सिमम डिस्टेंस ले सकते हैं, डायरेक्ट इस प्रकार से ले सकते हैं। या दूसरी आप यहाँ देख सकते हैं मैक्सिमम वेलोसिटी यहाँ होगी क्योंकि कॉस एंगल जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है तो यहाँ पर आर ओमेगा हो जाएगा और नीचे यहाँ पर ये एल लेंथ है और ऊपर आर है प्लस में है तो एल प्लस आर यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। ऊपर मैक्सिमम वेलोसिटी होगी, सेम घूमते घूमते यहाँ आएगा तो यहाँ पर मिनिमम वेलोसिटी हो जाएगी। ये इक्वेशन देखकर आप बता सकते हैं एक्स की कम से कम वैल्यू पर अधिक से अधिक वैल्यू होगी और इसकी वैल्यू अधिक होने पर इसकी वैल्यू कम होगी। तो इस प्रकार से आप मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू यहाँ पर फॉरवर्ड में आपको मैक्सिमम वैल्यू प्राप्त देखने को मिलेगी और रिटर्न स्ट्रोक में मैक्सिमम वैल्यू आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर ये return stroke maximum value point है, एक पॉइंट ये है टॉप में, एक पॉइंट बॉटम में है। अब इन दोनों में भी अलग वैल्यू मैक्सिमम हो सकती है, मैक्सिमम हो ये मिनिमम हो सकती है। ये सब आप सिंपल वैल्यू पुट कर कर आसानी से पता लग सक, लगा सकते हैं किस प्रकार से कौन सी वैल्यू मैक्सिमम मिनिमम आपको रिटर्न और फॉरवर्ड के लिए अलग अलग पूछी जाएगी। कुछ डाटा दिया होगा उस हिसाब से आप क्वेश्चन का आंसर आसानी से करते हैं। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। साथियों आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।